Morning kids, welcome again in our math class. Kids, today we are going to solve exercise 6 fraction. What is fraction? आज हम लोग fraction के बारे में जानेंगे। Fraction means fraction as a part of whole. Fraction जो है वो एक होल, किसी बड़ी चीज़ का एक पार्ट होता है। मान लो कोई बड़ी चीज़ है और उसको अपन वन, टू, थ्री या फिर इससे भी मोर पार्ट्स में यदि अपन उसको डिवाइड कर देते हैं तो वो क्या होता है, fraction होता है। चलो देखते हैं। यहाँ पे मैंने एक पिज्ज़ा बनाया है, देखिए, this is a pizza. I divide it three part, one, two and three. इसके मैंने थ्री इक्वल पार्ट हैं वो डिवाइड कर दिए हैं। तो इसको अपन बोल सकते हैं वन होल पार्ट है, तो इसको अपन ले लेंगे वन, वन, और इसके जो टोटल मैंने पार्ट डिवाइड किए हैं वो है थ्री, तो अपन इसको लिख सकते हैं वन थर्ड। अब इसमें मैं आपको बता दूं कि देखिए ये जो वन है, ऊपर वाला जो नंबर होता है वो होता है न्यूमरेटर। जैसे इसमें वन है, चलो इसका एग्जांपल लेते हैं। दूसरा जो मैंने ये पार्ट बनाया है, एक पिज्ज़ा बनाया है, इसको अपन टू पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, वन एंड टू। तो इसको अपन लिख सकते हैं वन होल। तो वन जो होल है पूरा वाला वन सर्किल जो है ये वन, और फिर इसके मैंने टू पार्ट डिवाइड किए तो वन बाई टू अपन इसको रीड कर सकते हैं, लिख सकते हैं अपन वन अपॉन टू। ऐसे ही दूसरा सर्किल लिया मैंने यहाँ पे और उसमें भी वन होल सर्किल है जिसको मैंने फोर पार्ट के अंदर डिवाइड कर दिया, one two three and four part में मैंने डिवाइड किया, तो इसको अपन बोल सकते हैं वन फोर्थ। अब देखो ये तो हो गया अपना लिखने का तरीका है ना। अब अपन देखेंगे कि ये जो ऊपर वाला देखो ये जो है ये है बार लाइन, ठीक है, इसको बोलते हैं बार लाइन। और ये जो वन है तो ये ऊपर वाला, इस बार लाइन के ऊपर जो नंबर होता है उसको बोलते हैं न्यूमरेटर, और जो बार लाइन के नीचे नंबर होता है उसको बोलते हैं डिनोमिनेटर। और न्यूमरेटर की स्पेलिंग है N U M E R A T O R और denominator D E N O M I N A T O R, denominator. ऐसे इसमें वन जो है वो न्यूमरेटर है एंड फोर जो है वो डिनोमिनेटर है। कभी-कभी आपसे क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है, नंबर fraction दिया जाएगा और उसमें पूछा जाएगा कि न्यूमरेटर आपके पास कितने हैं और डिनोमिनेटर कितने हैं, तो आपको क्या देखना है, उसमें न्यूमरेटर ऊपर वाले नंबर को बोलते हैं, बार लाइन से ऊपर जो होता है वो होता है न्यूमरेटर, और जो बार लाइन से नीचे होता है वो होता है डिनोमिनेटर। अब चलते हैं टाइप्स ऑफ fraction. Fraction जो है वो कितने टाइप्स के होते हैं। सबसे पहले मैं लेती हूँ लाइक fraction. लाइक fraction, दूसरा है अनलाइक fraction, नंबर थ्री पे आएगा proper fraction, improper fraction, mixed fraction, equivalent fraction and unit fraction. ऐसे सेवन टाइप्स के fraction आज हम लोग इस चैप्टर में रीड करने वाले हैं एक्सरसाइज में। तो चलते हैं फर्स्ट लाइक fraction की तरफ।
A fraction with the same denominator are called like fraction. Like fraction क्या होता है? जिसमें डिनोमिनेटर जो होते हैं वो सेम होते हैं। तो समझने के लिए मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि जो आपके पास डिनोमिनेटर मतलब नीचे वाला जो नंबर होगा वो उसमें क्या होगा, सेम होगा। जैसे कई fraction दिए जाएँगे और उसमें नीचे वाला जो डिनोमिनेटर होता है बार लाइन से नीचे, वो क्या होगा, सेम होगा। तो इसके एग्जाम्पल अपन लेते हैं। तो जैसे one, one by five, one by five, six by five, इसमें आपको सेम क्या दिखाई दे रहा है, इसमें फाइव है वो सब में सेम है। डिनोमिनेटर जो है इनका वो क्या है, सेम है। तो जिनका डिनोमिनेटर सेम होता है वो होता है like fraction. Next unlike fraction. A fraction with different denominator are called unlike fraction. ऐसा fraction जिसमें डिनोमिनेटर है वो डिफरेंट मिलेगा, सेम कहीं नहीं आएगा, डिफरेंट होगा। तो यूनि अनलाइक fraction के अंदर आपको जो डिनोमिनेटर है मतलब नीचे वाला नंबर जो है fraction में वो क्या मिलेगा, डिफरेंट मिलेगा। एग्जाम्पल लेते हैं, four fifth, six by eleven, seven by thirteen and twelve by nineteen. तो इसमें अपन ने क्या देखा कि यहाँ पे जो डिनोमिनेटर है वो क्या है, सब में डिफरेंट है। ऊपर वाले आपके जो न्यूमरेटर है वो सेम हो सकते हैं, बट जो डिनोमिनेटर जब आपके होंगे अनलाइक fraction में तो वो सारे के सारे डिफरेंट होंगे। चलते हैं नेक्स्ट एक्सर, नेक्स्ट fraction की तरफ। नेक्स्ट fraction प्रॉपर fraction. ये प्रॉपर fraction क्या होता है? A fraction whose numerator is less than denominator is called a proper fraction. A fraction whose, एक ऐसा fraction जिसका न्यूमरेटर जो है वो डिनोमिनेटर से लेस होगा, मतलब आपका न्यूमरेटर ऊपर वाला नंबर नीचे वाले नंबर से लेस होगा, मतलब छोटा होगा, तो वो क्या होगा, fraction, प्रॉपर fraction. तो इसके एग्जाम्पल लेते हैं, वन हाफ, देखो वन बाई टू है, इसको अपन वन हाफ भी बोल सकते हैं। आ, ये है टू बाई थ्री और फाइव बाई नाइन। तो इस, इसमें क्या है देखने, आप यदि ध्यान से देखते हो तो सब में क्या है, आपका न्यूमरेटर जो है वो स्मॉल है। जैसे इसमें टू है तो इसका स्मॉल है वन, यहाँ थ्री है तो इससे स्मॉल है टू, यहाँ नाइन है तो इसका इस, इससे भी स्मॉल है फाइव। तो जो जिसका न्यूमरेटर लेस होगा डिनोमिनेटर से वो क्या होता है, प्रॉपर fraction होता है। चलते हैं नेक्स्ट fraction, इम्प्रॉपर fraction. अगला जो fraction है अपना वो है इम्प्रॉपर fraction. इम्प्रॉपर fraction जो होता है वो प्रॉपर का जस्ट ऑपोजिट होता है। तो देखते हैं, a fraction whose numerator is greater than denominator is called improper fraction. एक ऐसा fraction जिसका न्यूमरेटर क्या होगा, ग्रेटर होगा डिनोमिनेटर से। अभी वाले में आपने प्रॉपर में देखा था कि न्यूमरेटर जो है वो लेस है आपके डिनोमिनेटर से, बट ये इम्प्रॉपर fraction इसका प्रॉपर का ऑपोजिट है। तो इसमें आपको क्या मिलेगा, न्यूमरेटर है वो ग्रेटर मिलेगा, numerator is greater than denominator. इसके example four by three, three by two and twelve by eleven. ऐसे इसमें आपको जो न्यूमरेटर है वो क्या मिलेगा, बड़ा मिलेगा, ग्रेटर मिलेगा, किससे, डिनोमिनेटर से। तो यहाँ पे देखिए आप, थ्री से मोर कौन है, फोर, यहाँ टू से मोर थ्री, यहाँ इलेवन से मोर ट्वेल्व। तो मतलब आपका जो ऊपर वाला नंबर न्यूमरेटर है वो यहाँ ग्रेटर होगा। और जब भी आपका न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से ग्रेटर होता है तो वो कौन सी fraction में आता है, इम्प्रॉपर fraction में। यदि वो लेस होता है आपका न्यूमरेटर तब वो क्या हो जाएगा, प्रॉपर fraction हो जाएगा। और यदि आपका ग्रेटर है तो न्यूमरेटर ग्रेटर है तो आपका वो हो जाएगा इम्प्रॉपर fraction. नेक्स्ट चलते हैं mixed fraction. When an improper fraction is written as combination of a whole number and a proper fraction, it is called a mixed number or mixed fraction. Mixed fraction, mixed fraction ये होता है कि एक कॉम्बिनेशन बना होता है, उसमें जैसे कोई नंबर है आपके पास टू लेते हैं, जैसे टू तो होल है और उसके साथ आपका प्रॉपर fraction भी उसमें ऐड हो जाए। तो प्रॉपर fraction कौन सा होता है, जिसमें न्यूमरेटर लेस होता है। तो न्यूमरेटर इसमें लेस होगा और डिनोमिनेटर ग्रेटर होगा। तो इसमें टू जो है वो होल पार्ट है, देखिए ये यहाँ पे टू जो है वो होल है और वन हाफ इसका fraction में है। तो इस, ऐसे लिखने पे तो इसको अपन रीड करते हैं two and one half, two and one half या फिर two and one by two ऐसे भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट जो है वो है four and one fifth, four and one fifth. Four जो है इसमें होल पार्ट है, पूरे तो हैं, पूरे पूरे हैं यहाँ पे फोर, और वन फिफ्थ जो है वो fraction में है। तो इसमें नेक्स्ट जो है वो थ्री एंड वन फोर्थ, इसको रीड करेंगे three and one fourth. Three है वो होल है और वन फोर्थ जो है वो इसमें fraction है, थ्री एंड वन फोर्थ या फिर three and one by four. Next है equivalent fraction. What is equivalent fraction? A fraction that represent the same portion of the whole are called equivalent fraction. Equivalent fraction में क्या होगा, आपके पास दो नंबर दिए गए होंगे, दो fraction दिए गए होंगे और उसमें आपको कंपेयर करना है, और यदि कंपेयरिंग में वो आपके पास इक्वल आते हैं, सेम आते हैं, तो वो क्या हो जाते हैं, इक्विवेलेंट fraction हो जाते हैं। तो जैसे यहाँ पे एक तो आपके पास fraction है वन हाफ और दूसरा जो है वो टू फोर्थ है। तो ये दोनों देखने में तो अपने को डिफरेंट लग रहे हैं, लेकिन अपन इसको सोल्व करते हैं। जैसे ये टू फोर्थ है, इस टू को अपन कट करते हैं तो टू वन जा टू और टू की टेबल में फोर है, वो टू टाइम आ रहा है तो वन हाफ, यहाँ पे इसको कट करने पे बन गया आपके पास वन हाफ। तो इधर भी वन हाफ है और इधर भी वन हाफ है, इसका मतलब क्या हुआ, ये दोनों क्या है, इक्विवेलेंट fraction है। नेक्स्ट fraction की तरफ चलते हैं। Next fraction is unit fraction. Unit fraction क्या है? A fraction who has one numerator it called unit fraction. एक ऐसा fraction जिसमें न्यूमरेटर क्या है, वन होता है। यदि न्यूमरेटर वन हुआ तो उसको अपन बोल सकते हैं यूनिट fraction. जैसे एग्जांपल लेते हैं, one fourth, one third, one fifth, one half, ये सारे क्या है, यूनिट fraction है। क्या है इसमें सभी में न्यूमरेटर जो है वो वन है, तो ये हो गया यूनिट fraction. तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट एक्सरसाइज में, तब तक बाय।